हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी पॉइंट चैनल पे। आज का इंटायर वीडियो UPSC mathematics optional के ऊपर रहने वाला है और इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि कैसे ग्रेजुएशन के दौरान ही आप UPSC mathematics optional की प्रिपरेशन कर सकते हैं, ताकि जैसे ही आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो आप एग्जाम में बैठें और आपको ऑप्शनल वाले पेपर में कोई भी दिक्कत ना हो, इसकी हम लोग पूरा ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो ये उन सभी स्टूडेंट के लिए है जो 2024 या फिर उससे आगे के एग्जाम में बैठने वाले हैं। क्योंकि UPSC का जो mathematics का कोर्स है वो बहुत ही लेंदी है और बड़ा है, तो इसको कवर करने में भी हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। और चूंकि हम इस वीडियो को ऐसे टारगेट करके बना रहे हैं जो बीएससी स्टूडेंट को ज़्यादा लाभ पहुंचाएगा, चूंकि जितने भी टेक्निकल स्टूडेंट हैं लाइक इंजीनियरिंग में जो पढ़ाई कर रहे हैं जिन्होंने ऑलरेडी कर रखी है, तो उनको ज़्यादा दिक्कत आती नहीं है। ठीक है, बीएससी वालों को दिक्कत आती है क्योंकि कई बार उनकी यूनिवर्सिटी उतनी बेहतर नहीं होती, उनकी स्टडी उतनी अच्छे से नहीं होती, और जैसे ही आप UPSC में आते हैं तो यहाँ पे वही चीज़ आपको पढ़ना रहता है। लेकिन आप देखेंगे कि अगर आपने सिर्फ नॉर्मली यूनिवर्सिटी से निकल के आए हैं और यहाँ के आके UPSC का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपसे सॉल्व नहीं होगा। तो ये डिफरेंसेस रह जाते हैं बीएससी में और UPSC में। तो आज का इंटायर वीडियो इसी के ऊपर रहने वाला है और साथ में हम लोग ये भी डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे सारी चीजों को हम लोग 2024 तक अचीव करेंगे और हमारा क्या शेड्यूल रहने वाला है जो इस पे आपकी फ्री क्लासेस आने वाली है। तो इन सारे चीजों को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि बीएससी फर्स्ट ईयर हम लोग स्पेशली जो mathematics वाले स्टूडेंट हैं, बीएससी विथ mathematics, ऑनर्स हो या नहीं हो, है ना, mathematics होना चाहिए बीएससी में, तो हम उनके लिए डिस्कशन कर रहे हैं। ठीक है, तो आप सभी को पता है कि बीएससी फर्स्ट ईयर में आपके दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। हम लोग का डिस्कशन बहुत ही सिंपल रहने वाला है और अगर आप वाकई इसका लाभ उठाने वाले हैं तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर आप भगा भगा के या किसी भी तरीके से स्किप कर देंगे तो चीजें आपको समझ में नहीं आएगी और पूरे जो हम लोग इंटायर आगे दो तीन साल में पढ़ने वाले हैं उन चीजों को भी आप नहीं समझ पाइएगा कि ये कैसे चल रहा है। तो इसको समझना बहुत ही जरूरी है। तो बात करते हैं बीएससी फर्स्ट ईयर की। बीएससी फर्स्ट ईयर में जो आपका पेपर वन है, जो कि ऑनर्स पेपर आपका वन है, उसमें कुल मिला के जो आपका टॉपिक है पढ़ने के लिए चार टॉपिक है। चार टॉपिक में से दो टॉपिक जो है वो आपके UPSC में आता है, तो हमने वही दो टॉपिक को यहाँ पे शामिल किया है। वो टॉप दो टॉपिक को हमने स्किप कर दिया है जो UPSC में नहीं आता आपके बीएससी फर्स्ट ईयर के पेपर वन में। यहाँ पे आपके दो पेपर कौन-कौन से थे, तो एक आपका था सेट थ्योरी, ठीक है, और दूसरा था ट्रिगोनोमेट्री। ठीक है, तो ये दो टॉपिक को हमने यहाँ पे स्किप कर दिया है क्योंकि ये दो टॉपिक जो है वो UPSC में नहीं आते।
अब बात करते हैं मैट्रिक्स के। तो मैट्रिसेज में ये आपके बीएससी में कितना आपकी जो सिलेबस है, जो मार्क्स है, उसको कैरी करता है। तो आप देखेंगे कि टोटल जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पेपर वन में, वो 12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से आपके छह के जवाब देने रहते हैं बीएससी में। 12 में से चार क्वेश्चन जो है वो आपको आते हैं किससे? मैट्रिसेस से। यानी कि हम लोग मैट्रिक्स को प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके B.Sc Mathematics भी प्रिपेयर हो रहा है और छह में से चार क्वेश्चन तो सिर्फ मैट्रिसेस से हो रहा है। ठीक है, हमने ये दो को अभी स्किप कर दिया है क्योंकि ये UPSC में नहीं है। और आप यही मैट्रिसेस को देखेंगे UPSC में, तो ये अगर 2019 की बात करें तो 2019 में सिर्फ मैट्रिसेस से जो है वो 40 मार्क्स का क्वेश्चन आया है। ठीक है, अगर हम 2020 की बात करें 2020 में, तो ये 45 मार्क्स का आया है। अगर लेटेस्ट बात करें 2021 में तो ये 20 मार्क्स का आया है। यानी कि ये वेटेज रखता है मैट्रिसेज आपके UPSC Mathematics optional में। ठीक है, तो ये जो मैट्रिसेज वाले टॉपिक है ये बहुत ही यूजफुल है बीएससी में भी और UPSC में। हम इसको डिटेल में कवर करेंगे जिससे आपका बीएससी भी कंप्लीट हो जाएगा और UPSC के सारे सब्जेक्ट भी कंप्लीट कर लेंगे। आपके मन में एक डाउट होगा कि अगर ये मैट्रिसेज आपके पीसीएस यानी कि अगर आप बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो उनमें भी जो टॉपिक है उसको भी हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो इसमें इंटायर आपके जितने भी चीज आपको पढ़ने हैं दोनों ही बीएससी और UPSC को माइंड में रख के उन सारी चीजों को हम लोग यहाँ पे स्टडी करेंगे। बात करते हैं एलपीपी की। एलपीपी से जो टोटल क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, आपके आ, ये मैट्रिसेस की मैं बता दूं तो मैट्रिसेस जो है वो UPSC का जो पेपर वन है ऑप्शनल पेपर वन और सेक्शन ए में आता है। ठीक है, वहीं पे एलपीपी की बात करें दोस्तों, जो मैंने यहाँ पे चार क्वेश्चन बताए हैं ना, ये आपके बीएससी में, इसमें एलपीपी भी शामिल है। ठीक है, यहाँ पे अगर मैं बात करूं एलपीपी की तो ये आपके पेपर टू में आता है और जो आपका सेक्शन है वो सेक्शन ए है। ठीक है, सॉरी सेक्शन जो है वो ये आपका बी है। तो यहां से देखिए, ये हमने दो चीजों को कवर करने हैं जिससे आपके चार क्वेश्चन जो है वो बीएससी में कवर हो रहे हैं, यानी दो क्वेश्चन आपको छूट रहा है बीएससी के लिए, तो सेट थ्योरी और ट्रिगो से आप कवर कर लेंगे। सेट थ्योरी का बहुत सारा लेक्चर जो है वो मेरे चैनल पे अपलोड होगा एक दो तीन साल पहले का, तो वो भी आपके यूजफुल आ जाएगा, तो उसे आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग आ जाते हैं पेपर टू के ऊपर। ठीक है, तो पेपर टू में जो है वो आपका आता है कैलकुलस। अब कैलकुलस को अगर हम बीएससी लेवल की बात करें तो बीएससी में ये कितने मार्कर का आता है, तो कैलकुलस जो है वो छह क्वेश्चन आते हैं आउट ऑफ ट्वेल्व में से, यानी पेपर टू में भी ट्वेल्व क्वेश्चन आते हैं और छह, यानी कि ये आपका पेपर टू का आधा जो पोर्शन है ये कवर करता है कैलकुलस। और कैलकुलस में ध्यान रखिए ये आपका इंटीग्रल कैलकुलस भी है और ये आपका डिफरेंशियल कैलकुलस है, यानी कि इंटीग्रल और डिफरेंशियल दोनों मिला के कैलकुलस है, ठीक है। और ये छह क्वेश्चन कवर करता है। UPSC की अगर हम बात करें तो UPSC में भी इसका वेटेज बहुत ज्यादा है। और UPSC की बात करें तो UPSC का जो ये टॉपिक है ये किस पेपर में मिलेगा, तो ये जो कैलकुलस वाला पोर्शन है ना ये आपको मिलेगा पेपर वन और सेक्शन ए में, ठीक है। बात करते हैं एनालिटिकल ज्योमेट्री की, तो एनालिटिकल ज्योमेट्री से भी आपके छह क्वेश्चन आते हैं। कितने आते हैं? छह क्वेश्चन आते हैं आउट ऑफ ट्वेल्व। तो ये आपके बीएससी पेपर टू की बात हो गई। और ये UPSC में कहाँ आता है, तो UPSC में जो ये वाली टॉपिक है ना ये कवर करता है हमारा पेपर वन और सेक्शन ए का। तो जैसे जैसे हम इन टॉपिक को प्रिपेयर करते जाएंगे हमारा UPSC का ये सारा जो सिलेबस है वो कवर होते जाएगा। और आप देखेंगे कि बीएससी का पेपर टू फुल्ली कवर करता है UPSC को, ठीक है। तो ये आपका बीएससी फर्स्ट ईयर रहा। तो जितने भी स्टूडेंट बीएससी में ऑलरेडी बीएससी फर्स्ट ईयर पास हो चुके हैं या जो अभी-अभी अपीयर हुए हैं बीएससी में, तो दोनों ही देखें कि UPSC का कितना ज़्यादा पोर्शन जो है वो उनका ऑलरेडी कवर हो रहा है बीएससी के दौरान ही। अब बात करते हैं जो हमारा सेकेंड ईयर है। सेकेंड ईयर यानी कि बीएससी का सेकेंड ईयर में पेपर थर्ड और पेपर फोर्थ। पेपर थर्ड में जो है वो पढ़ना है आपको रियल एनालिसिस बीएससी में, ठीक है। और बीएससी में जो रियल एनालिसिस है ये आपके कितने क्वेश्चन को कवर करता है, तो यहां से आप देखेंगे रियल एनालिसिस और इनफाइनाइट सीरीज दोनों को अगर हम मिला दें तो दोनों जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे करीब करीब सात क्वेश्चन के आसपास में जो है आउट ऑफ बारह कवर हो जाता है। मॉडल अलजेब्रा की बात करें तो पांच आउट ऑफ बारह जो क्वेश्चन है वो आपका कवर हो जाता है। और रियल एनालिसिस और इनफाइनाइट सीरीज दोनों को मिला के UPSC में रियल एनालिसिस नाम से ही आपको पढ़ना है। और ये जो पेपर आएगा वो पेपर टू और जो आपका सेक्शन ए है उसमें आएगा, यानी कि UPSC के ऑप्शनल पेपर टू का ये टॉपिक है। मॉडर्न अलजेब्रा की बात करें तो ये भी UPSC पेपर टू का जो सेक्शन आपका ए है उसी का टॉपिक है, यानी कि ये दोनों सेम है। तो आप देखेंगे आपके जो बीएससी सेकेंड ईयर है उसका जो थर्ड पेपर है ये फुल्ली UPSC सिलेबस को कवर करता है। फिर बात करते हैं जो हमारा बीएससी पेपर फोर है उसके, इसमें आपको वेक्टर एनालिसिस या फिर आपको कुछ लोग वेक्टर कैलकुलस भी बोलेंगे, दोनों सेम चीज है, ठीक है। तो ये आता है। अब वेक्टर एनालिसिस की अगर हम लोग बात करें तो ये आपके बीएससी में तीन क्वेश्चन आता है आउट ऑफ बारह में से, ठीक है, इतने क्वेश्चन को वो कवर करता है। ओडीई की अगर बात करें तो तीन क्वेश्चन आता है आउट ऑफ बारह में से।
स्टैटिक एंड डायनेमिक्स की बात करें तो तीन तीन आता है, यानी कि छह क्वेश्चन मान लीजिए आउट ऑफ बारह। तो ये आप देखेंगे तो आपके बीएससी हो गया। अब वेक्टर एनालिसिस ये आपके UPSC जो पेपर वन है और पेपर वन में जो सेक्शन बी है वहां पे आता है। ओडीई की अगर हम बात करें तो पेपर वन और सेक्शन ए, यानी कि ओडीई आपके पेपर वन और सेक्शन ए का टॉपिक है, ठीक है। स्टैटिक एंड डायनेमिक्स ये आपका पेपर वन और सेक्शन बी का टॉपिक है, यानी कि आपका सेकेंड ईयर जो है ना, ये टोटल आपका दोनों पेपर UPSC को होली कवर करता है, ठीक है। और UPSC का ये जितने भी टॉपिक है ना, ये सब आपके कंप्लीट होते जा रहे हैं, ठीक है। यानी कि यहां तक आप मान के चलिए कि आपकी UPSC का लगभग 40 टू 50% सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो गया है। यानी कि जैसे ही आप सेकेंड ईयर पास करेंगे आपका UPSC का 40 टू 50% सिलेबस ऑलरेडी कवर हो चुका होगा। अब हम लोग इंटर कर जाते हैं बीएससी थर्ड ईयर में। बीएससी थर्ड ईयर में चार पेपर हैं और पेपर वन में जो आपका, सॉरी पेपर जो फिफ्थ है आपका बीएससी थर्ड ईयर में, जिसमें आपका रियल एनालिसिस है दोस्तों, ये आपको अगेन पढ़ना है, ठीक है, जो कि आपका फुल्ली पेपर फाइव है रियल एनालिसिस। और इसकी जो भी इसमें टॉपिक आपको पढ़ना है, ये टॉपिक आपको UPSC में पढ़ना है और कुछ टॉपिक जो है वो आपने सेकेंड ईयर में भी पढ़ा है, तो ये कॉमन है दोनों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कहना, यहाँ पे तो 12 आउट ऑफ 12 जो है वो आपका यहीं से क्वेश्चन आएगा। और जब आप इस रियल एनालिसिस को कंप्लीट कर लेंगे तो जो रियल एनालिसिस आपका टॉपिक है UPSC का, वो 100% जो उसका सिलेबस है वो कवर हो जाएगा रियल एनालिसिस का, एक भी टॉपिक नहीं छूटेगा, ठीक है। फिर आ जाते हैं जो हमारा पेपर सिक्स है वहां पे। पेपर सिक्स में अगेन आपका आया मॉडर्न अलजेब्रा और यहाँ पे लीनियर अलजेब्रा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो मॉडर्न अलजेब्रा मैंने बताया कि ये पेपर टू और जो सेक्शन हमारा ए है वहां का टॉपिक था, ठीक है, सेक्शन ए का टॉपिक था। अब यहाँ पे हमने ऑलरेडी मॉडर्न अलजेब्रा को वहां पे पढ़ा, उसमें का कुछ जो टॉपिक है ना वो जो बच जाएगा उसे हम यहाँ पे स्टडी करेंगे, ठीक है। जैसे ग्रुप वहां पे, रिंग यहाँ पे, तो दोनों मिला के UPSC में है। और जैसे ही मॉडर्न अलजेब्रा आप पेपर सिक्स में बीएससी थर्ड ईयर का पढ़ेंगे, मॉडर्न अलजेब्रा भी 100% UPSC को कवर कर लेगा और ये आपका real analysis modern algebra 100% cover हो गया। अब बात करते हैं लीनियर अलजेब्रा की। तो लीनियर अलजेब्रा यहाँ पे मैं बीएससी के लिए बता दूं कि बीएससी के लिए यहाँ पे मॉडर्न अलजेब्रा से कितने क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे मॉडर्न अलजेब्रा से जो टोटल क्वेश्चन आते हैं आपके एट ऑफ ट्वेल्व, यानी कि बारह में से आठ क्वेश्चन मॉडर्न अलजेब्रा से और जो बाकी के चार बच जाते हैं वो लीनियर अलजेब्रा से, ये बीएससी में, ठीक है। लीनियर अलजेब्रा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है UPSC के लिए भी, ठीक है, क्योंकि इसका भी वेटेज बहुत ज्यादा रहता है। और ध्यान दीजिए, जो हमने बीएससी फर्स्ट ईयर में यहाँ पे हमने ये वाली देखी कि मैट्रिसेस को हमने यहाँ पे देखा और सिर्फ मैट्रिसेस का हमने वेटेज देखा कि इतना है, है ना।
मैट्रिक्स और ये जो लीनियर अलजेब्रा है वो दोनों एक साथ कंबाइन होकर UPSC में आता है और इसका मिनिमम 45 टू 70 मार्क्स तक वेटेज है। आप दोनों को ऐड कर देंगे मैट्रिसेज और लीनियर अलजेब्रा का तो UPSC में ये UPSC के पेपर वन सेक्शन ए में आता है, ठीक है। तो जैसे ही आप लीनियर अलजेब्रा यहां से पढ़ते हैं, आपका लीनियर अलजेब्रा जो है ना वो 100% UPSC के सिलेबस को कवर कर लेता है। अब आ जाते हैं जो हमारा पेपर सेवन है वहां पे। यहाँ पे स्टैटिक एंड डायनेमिक्स हमने पहले भी उसको स्टडी करा, कुछ पोर्शन उसका छूट जाता है जो यहाँ पे हमें स्टडी करना होता है। जैसे ही यहाँ पे स्टैटिक एंड डायनेमिक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कितने क्वेश्चन आते हैं, तो चार क्वेश्चन आते हैं आउट ऑफ ट्वेल्व आपके बीएससी थर्ड ईयर में पेपर सेवन में, ठीक है। यहाँ पे अगर फ्लूइड डायनेमिक्स की बात करें, जिसको यहाँ पे आप अट्रैक्शन एंड पोटेंशियल के नाम से भी जानेंगे बीएससी में, ठीक है, तो इससे भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो आपका टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होगा वो फोर क्वेश्चन होगा। यहाँ पे पीडी ओडी को मिला के फोर क्वेश्चन होगा आउट ऑफ ट्वेल्व, आउट ऑफ ट्वेल्व, ठीक है। तो ये स्टैटिक्स डायनेमिक्स जैसे ही आप यहाँ पे पढ़ेंगे 100% UPSC का सिलेबस डन हो जाएगा। फ्लूइड डायनेमिक जो है वो 100% डन हो जाएगा, ओडी पीडी जो है वो 100% आपका डन हो जाएगा, ठीक है। और फिर आ जाते हैं जो हमारा बीएससी थर्ड ईयर का लास्ट पेपर है, पेपर नंबर एट, जो कि ऑप्शनल होता है। दोस्तों यहाँ पे चार ऑप्शन दिए जाते हैं सिलेक्ट करने का, लेकिन बाकी के जो तीन सब्जेक्ट हैं ना जो आप बीएससी में चूज कर सकते हैं वो UPSC में काम का नहीं है। UPSC में काम का क्या है, वो है न्यूमेरिकल एनालिसिस। और न्यूमेरिकल एनालिसिस जो भी यहाँ पे पढ़ेंगे ना वो हंड्रेड परसेंट जो है वो आपके UPSC सिलेबस को कवर करता है। और इस तरीके से UPSC का जितना भी टॉपिक है ना वो ऑलरेडी कवर हो जाता है। कुछ छोटे छोटे टॉपिक जो हैं वो मिसलिनियस टॉपिक बच जाते हैं जो कि हम लोग उसको एक्स्ट्रा स्टडी कर लेंगे। तो ये हमने देखा कि थर्ड ईयर तक कैसे कैसे जो है वो किन किन टॉपिक से हमारा ये सारी चीज़ें जो है वो कवर होती हैं। तो ये तो एक आपका इंट्रोडक्शन हो गया कि हाँ ये आप अवेयर हो गए कि अच्छा ये ये टॉपिक जो है वो आपको इन इन पेपर में और UPSC का इस पेपर में, चूंकि UPSC में तो आपको सभी पता है कि पेपर कितने होते हैं, तो पेपर जो है वो आपको केवल दो ही होते हैं, ठीक है, दो पेपर होते हैं, ठीक है। दो पेपर में ये टोटल कितने मार्क्स के होते हैं, तो 500 मार्क्स के होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, हमारा पैटर्न क्या रहेगा, तो इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं।
तो हम लोग ना पहले स्टार्ट करेंगे बीएससी फर्स्ट ईयर से और जो आपका मैट्रिसेज है वहां से। अब इसको स्टडी करने की हमारी प्रोसेस क्या होगी ये आपको जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि देखिए mathematics को स्टार्ट करेंगे मैट्रिसेस से और मैट्रिसेज में हम लोग पहले उन सारे टॉपिक को कवर करेंगे जो कॉमन है दोनों में, बीएससी में भी और UPSC में भी। दोस्तों यहाँ पे क्या होगा ना कि बीएससी में आपको कम टॉपिक पढ़ने हैं, UPSC में ज़्यादा पढ़ने हैं। तो क्या होगा कि एक टाइम पे बीपीएससी का जो सॉरी बीएससी का जो टॉपिक है वो ऑलरेडी कवर हो जाएगा, फिर भी कुछ टॉपिक जो है वो बाकी रहेगा किसके लिए, UPSC के लिए। तो पहले उन कॉमन टॉपिक को पढ़ेंगे जो बीएससी के लिए भी काम हो, और बाद में जब ये टॉपिक हमारा खत्म हो जाएगा कॉमन वाले, तब जो UPSC के लिए टॉपिक स्पेशल है उसको पढ़ेंगे। और जैसे ही हमारा मैट्रिसेस खत्म होगा फिर हम एलपीपी स्टार्ट करेंगे या फिर इसमें से कैलकुलस या एनालिटिकल ज्योमेट्री, यानी कि हम दोनों को पॉइंट ऑफ व्यू से स्टडी करेंगे। और ये आगे जो आने वाली mathematics के लेक्चर हैं ये बीएससी वाले स्टूडेंट देख सकते हैं, उनकी बीएससी के एग्जाम में हेल्प आएगी। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो भी इसको देख सकते हैं, और जो UPSC के लिए तैयारी कर रहे हैं वो उनको देखना तो मस्ट ही है, ठीक है। और स्टेट पीसीएस के लिए भी उतना ही उपयोगी है जितना UPSC के लिए। तो ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। अब आप लोगों के ऊपर है कि आप लोग कब से चाहते हैं कि ये क्लास स्टार्ट हो जाए, ये मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूं। और ये क्लासेस मैं उसी दिन स्टार्ट करूंगा जिस दिन इस वीडियो पे मिनिमम 200 लाइक जो है वो मिल जाएगा। जिस दिन 200 लाइक मिल जाएगा उस दिन जो आपका ये कोर्स है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और मैं कोशिश करूंगा बिल्कुल डिटेल में बताने की और बेसिक से बताने की, ताकि जितने भी ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने कहीं पे कोचिंग वगैरह भी नहीं करा है, ताकि उनको आगे भी कोचिंग लेने की जरूरत ना हो और काफ़ी अच्छे से उनको सारी चीज़ें जो है वो समझ में आ जाए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको पता होनी चाहिए। तो टारगेट क्या है आपका? टारगेट है 200 लाइक जो है वो इस वीडियो पे आपको आ, करना है, जिससे जो है वो अगला वीडियो जो है वो यानी कि आपका टोटल जो कोर्स है वो स्टार्ट हो सके। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। फिर एक सजेशन और आप, आप लोगों से मांगना है ये कि जो वीडियो आएगी mathematics की, दो टाइप की वीडियो होती है। जैसे कि एक ये आप अभी देख रहे हैं, इसमें जो है वो आपको ऑडियो आ रहा है, इसमें मेरी फेस जो है वो आपको नहीं दिख रही है।
दूसरा है कि यहाँ पे कहीं कोने में जो है वो फेस भी दिखनी चाहिए, यहाँ या कहीं यहाँ पे कोने में फेस दिखनी चाहिए। तो आप सजेस्ट कर दीजिएगा कि आपको फेस वाली वीडियो चाहिए या फिर विदाउट फेस वाली वीडियो चाहिए, ठीक है। तो वो भी यूजफुल रहेगा ताकि मैं उस तरीके से जो है वो वीडियो को बना सकूं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर आप लोगों के टारगेट के बाद आपके जो नए कोर्स स्टार्ट होने वाले हैं उसमें। तब तक के लिए जय हिंद।